हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है, आज हम css के अंदर डिटेल में समझने वाले हैं line height property को। line height property क्या होती है, इसका काम क्या होता है, किस लिए हम इसको यूज़ करते हैं css के अंदर, इन सभी चीज़ों को हम विद प्रैक्टिकल के साथ डिटेल में समझने वाले हैं। सबसे पहले देख लेते हैं कि इसका यूज़ क्या है। Controls the height of the line of text, यानी जो line height property होती है इसका काम होता है दो लाइनों के बीच में जो स्पेस होता है उसको कंट्रोल करने का, यानी कि कितना ज़्यादा स्पेस आप देना चाहते हैं लाइनों के बीच में या कितना कम स्पेस देना चाहते हैं, उसको कंट्रोल करने का काम हमारा line height property करती है। जैसे मान लीजिए यहाँ पर ए बी सी डी एक लाइन हो गई और ई एफ जी एच एक लाइन हो गई। इन दोनों लाइनों के बीच में यहाँ पर आपको स्पेस दिख रही होगी। ये जो स्पेस होता है ये कितना ज़्यादा स्पेस होगा या कितना कम होगा, इसको कंट्रोल करने का काम हमारा line height property करती है css के अंदर। इसकी हेल्प से, line height property की हेल्प से हम अपने वेब पेज को और ज़्यादा क्या बना सकते हैं, अट्रैक्टिव बना सकते हैं, यानी और ज़्यादा अच्छा बना सकते हैं। क्योंकि स्टाइलिंग करना css का काम होता है कि css की हेल्प से हम स्टाइलिंग करते हैं, लेकिन हम कितने अच्छे से अपने वेब पेज को display कर सकते हैं ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है। तो line height property की हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, अपने टेक्स्ट को यानी जो लाइनें हैं उसको हम क्या कर सकते हैं, अपने हिसाब से अरेंज कर सकते हैं, अपने हिसाब से अच्छे से क्या कर सकते हैं, display करवा सकते हैं। तो इसके लिए हम दो वैल्यू को सबसे पहले सीखने वाले हैं। तो यहाँ पर line height property की दो वैल्यू को हम देखने वाले हैं। इसके अलावा और भी वैल्यूज होती हैं, लेकिन जो यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं वो सिर्फ दो ही वैल्यू को डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें से फर्स्ट होती है हमारी line height नॉर्मल, सेकेंड होती है line height 2.5। नॉर्मल कहने का क्या मतलब है, बाय डिफॉल्ट जो आपका टेक्स्ट होता है, यानी कि जो आपके वेब पेज के ऊपर लाइनें दिखाई देती हैं, जो आपके फॉन्ट होते हैं उनकी जो लाइनें होती हैं, उनके जो बीच में स्पेसिंग होती है वो नॉर्मल ही होती है। तो इसलिए नॉर्मल कहने का सिंपल सा मतलब है, जैसे आपने वेब पेज को ओपन किया, यहाँ से मैंने पेज को ओपन करके दिखाया, तो यहाँ पर अभी जो यहाँ पर लाइन के बीच की स्पेसिंग है ये क्या है, नॉर्मल है। लेकिन अगर मुझे इसको घटाना या बढ़ाना है, यानी इंक्रीज एंड डिक्रीज करना है, तो उस कंडीशन पे हमें क्या करना पड़ेगा, मान लीजिए मुझे लाइन की Height 2.5 सेट करनी है, तो 2.5 क्या हो जाएगी, हम हमारी जो लाइन की Height है वो क्या थी अभी तक, नॉर्मल थी, तो 2.5 ऑफ नॉर्मल हो जाएगी, यानी कि नॉर्मल से बढ़कर के अब क्या हो जाएगी, 2.5 हो जाएगी। अगर आप 10 कर देते हैं तो क्या हो जाएगी, ये 10 टाइम और इंक्रीज हो जाएगी। तो इस प्रकार से हम जितना चाहें अपनी लाइन की Height को क्या कर सकते हैं, इंक्रीज कर सकते हैं। अगर मुझे डिक्रीज करना है तो लाइन की Height मान लीजिए मेरी नॉर्मल है, 0.5 करते हैं तो ये लाइनें क्या हो जाएंगी, डिक्रीज हो जाएंगी। जो हमारी यहाँ पर लाइन के बीच की जो स्पेस है वो क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी, बहुत कम हो जाएगी। और भी कम करना चाहते हैं 0.1 कर सकते हैं। इस प्रकार से आप क्या कर सकते हैं, सेट कर सकते हैं। तो इसको हम क्या करने वाले हैं, सबसे पहले प्रैक्टिकल करके देखने वाले हैं ताकि आपको समझ में आ जाए। तो सेम वेब पेज के ऊपर हम ट्राई करने वाले हैं। तो पैराग्राफ के अंदर हम क्या करने वाले हैं, अपनी line height property को यूज करने वाले हैं। तो यहाँ से मैंने लिख लिया line height property. उसके बाद यहाँ से सबसे पहले हम आपको नॉर्मल करके दिखाते हैं। नॉर्मल करने पर कोई भी चेंज नहीं आएगा, क्योंकि बाय डिफॉल्ट जो हमारे यहाँ पर वेब पेज होता है उसके अंदर जो लाइन होती है, लाइन की Height वो नॉर्मल ही होती है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं मैंने रिफ्रेश किया, कोई भी चेंज नहीं आया। लेकिन जैसे ही मैंने मैं चाहती हूँ कि लाइन की Height क्या हो जाए, थोड़ा सा इंक्रीज हो जाए। मैंने 2.5 सेट कर दिया। 2.5 जैसे ही मैंने सेट किया, अब लाइन के बीच की स्पेसिंग क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। यहाँ से इंक्रीज होकर के जहाँ नॉर्मल थी वहाँ से इंक्रीज होकर के 2.5 हो चुकी है। और ज़्यादा मैं इंक्रीज करना चाहती हूँ तो मैंने यहाँ से क्या कर दिया, 10 कर दिया। अब क्या होगा, यहाँ से बहुत ज़्यादा स्पेस हो जाएगा हमारी लाइनों के बीच में। यहाँ से आप देख सकते हैं इतना सारा स्पेस हो चुका है हमारी लाइंस के बीच में। लेकिन हम यहाँ पर कितना रखने वाले हैं, यहाँ पर अगर हम 5 रख देते हैं तो थोड़ा सा कम स्पेस होगी, यानी थोड़ा सा डिक्रीज हो जाएगी। तो यहाँ से आप देख सकते हैं। और भी कम करना चाहते हैं, मान लीजिए मैं यहाँ पर डिक्रीज करना चाहती हूँ, 0.5 मैंने सेट कर दिया। जैसे मैंने 0.5 सेट किया, अब हमारी लाइनों के बीच में इतना कम स्पेस हो जाएगा कि एक लाइन दूसरी लाइन के ऊपर क्या हो रही है, मर्ज हो रही है। यानी आपको पता नहीं चल रहा है एक लाइन दूसरे लाइन के ऊपर क्या हो रही है, यहाँ पर मर्ज होकर के आ रही है। तो इस प्रकार से हम क्या करते हैं, line height Property को यूज करते हैं। यहाँ से हम नॉर्मल इसको रखने वाले हैं। अगर आप घटाना बढ़ाना चाहते हैं, अगर मैंने यहाँ से 2 कर दिया तो हमारी लाइन के बीच की स्पेसेस क्या हो जाएंगी, थोड़ा सा इंक्रीज हो जाएंगे। अगर यहाँ पर हम 1 करते हैं, 2.5 रखे तो 1 करते हैं, 1 करके देखते हैं तो थोड़ा सा कम रहेगा, तो इतने पे ही हम इसको रहने देते हैं। फिर भी थोड़ा सा ज़्यादा है तो यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, इसको नॉर्मल पर ही क्या कर सकते हैं, अपनी line height Property को सेट कर सकते हैं। और जहाँ पर आपको इसकी आवश्यकता हो वहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, line height की हेल्प से लाइनों के बीच की स्पेसिंग को घटा या बढ़ा सकते हैं। तो ये होती है हमारी line height Property. और इसकी जो प्रॉपर्टी होती है उसको भी हम देखने वाले हैं। line height, यहाँ से मैंने line height CSS के अंदर हम आते हैं और यहाँ से हम एमडीएन पर जाते हैं डायरेक्टली। उसके बाद यहाँ से हम सर्च करके देखते हैं कि line height Property किस प्रकार से काम करती है। तो इसके लिए हमने ओपन कर लिया सबसे पहले पेज को यहाँ से, और इसको हम देखने वाले हैं कि किस प्रकार से ये काम करती है line height Property. जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, line height Property को हम देखते हैं। यहाँ से मुझे line height Property चाहिए। उसके बाद हम यहाँ पर आते हैं line height Property MDN के ऊपर। उसके बाद यहाँ से हम ट्राई करते हैं तो यहाँ से आप देख सकते हैं इसकी जो वैल्यू होती है नॉर्मल होती है, जिसको मैंने बता दिया आपको 2.5 होती है। यहाँ पर 3 EM होती है। ये क्या होता है, मेजरमेंट करने का तरीका होता है। जैसे कि हम सेंटीमीटर में किसी भी डिस्टेंस को नापते हैं, वैसे ही सेम इसमें भी है। EM में कैसे नापते हैं इसको, परसेंटेज में, पिक्सल्स में, इसको हम बाद में जब इन सारी वैल्यू को हम पढ़ लेंगे कि EM क्या होता है, परसेंटेज को कैसे हम सेट करते हैं और पिक्सल्स को कैसे सेट करते हैं, तो इसके बारे में हम डिटेल में समझ रहे होंगे। सबसे पहले line height normal, normal line height कुछ ऐसी होती है, 2.5 थोड़ा सा इंक्रीज हो गई, 3 EM कर दिया हमने यहाँ से, तो यहाँ पर क्या हो गई, इसकी Height कुछ इतनी हो गई और यहाँ से इस पे ऐसा चेंज आ रहा है। इस प्रकार से चेंजेस आते हैं। लेकिन इसके लिए हम सबसे पहले इन सभी वैल्यू को पढ़ रहे होंगे। EM में कैसे हम सेट करते हैं, इसका मतलब क्या होता है, परसेंटेज का क्या मतलब होता है, अगर परसेंटेज में हम अपनी लाइन की Height को सेट करते हैं, पिक्सल्स में सेट करते हैं तो क्या इफेक्ट होता है।
और यहाँ पर जो दो वैल्यू बिल्कुल सिंपल थी उसको हमने आपको बता दिया है। अब इसके बाद जस्ट हम क्या करने वाले हैं, सबसे पहले Letter स्पेसिंग को पढ़ने वाले हैं, उसके बाद हम डिटेल में डिस्कस कर रहे होंगे जो इसकी वैल्यू होती है यहाँ पर css के अंदर जो भी वैल्यूज होती हैं, परसेंटेज, पिक्सल्स, एम, इन सभी को हम डिटेल में समझने वाले हैं। तो ये था आज का हमारा टॉपिक। आई होप दोस्तों अगर आज की इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और दोस्तों के पास शेयर करना।